पोके आप हैंए से डन ऊके तो अब आप किहां पे क्या हुद लगाना शीक होगे तो आप फ्रांट साइड हुद लगाऊँगे यह हुद आप इस तरह के से पकढ़ लोगे नीचे से हुद के वन होल में निडल निकालोगे तो शीक है इनद्ट लगाऊँगे इसमें नीचे इपना निदल निकाली एक बार दौबार आप यह एएस से निडाल निकाल जो भाग भी फिनिश नहीं हुआ हैं चीफिनिश होने से पहले आप ऐसे एक पर धागी के र UC Milan अफये के लिगूआ लोगर है यह ऐसे चोटी चोटी आप देखे रहो कितने अच्छी से नॉट नीटली नॉट्स लग दिया है यह दिख करों कि अगर यह चोटे बड़े हो जाते हैं तो पहले से इक्वल कर लो वर्न आपकी जो नॉट आप लगाओगी वो इक्वल नहीं आएगी उसमें अपका दागा चोटा बड़ा और बहुत कंदा तरीके से अस दिखान आपका यह बनेगा ठीक है तो आपने कि देखों यह आप में राउं कर दिया है ठीक है एक और यहाँ पे लगेगी बिल्कुल राउंड हो जाएगा है कि राउंड हो गया। पूरेस में हो गया, अब नेक्स्ट में आ जाओ गया आप नेक्स्ट में आप्सिजित ट्रावना आपका हो गया है अब नेक्स्ट ऑर में आप सेम प्रसिछब से वो करोगे भश गाद किस्ट कलिड़ता है यह आपका यहां पर कम्प्लीट हो गया अब आपको इस हुक के इस पोशिन को कवर करना चीक है तो आप यहां से निडल उपर के तरफ ले जाओगे ओके यह दोनों क्लियर हो चुके हैं अब आपको यह कैसे धागा यहां से ऐसे घुमा के चीक है आपको आपको अब आपको यहां से डागे के अंदर से ऐसे निडल भी घुमा लोगया है एक नट लग गया है फिर्स नंट लगा है इस तरह किसे ओके तो कि अधागी निडल की आगे से धाग घुमाना है जब आपका नौट लगेगा भीकॉए यह स्ट्रेट साइड है दर्गी रिंग था यह दोनों आपके रिंग थे इस वज़े से आपकी नॉट अच्छे से निकल दी और यह पॉशन आपका बिल्कुल स्ट्रेट ठीक है तो आप ब्लैंकेट स्टिच की तरह आप करोगे जब आपका यह नॉट लगेगा स्ट्रेट सा निकल कर आई न वँसाईड आपकी नॉट निकल नीच चाहिए तो आपके यह वाली nota भी बहुत अच्छे से निकली है दैन अपके ये वाली knots भी बहुत अच्छे तरीके से निकली है अब जब आपने needle नीचे कर दूए है आपका complete हो चुका है hook तो अब नीचे वाली side आप knot लगा दोगे finish इसी तरीके से आपको hook का main procedure यही है वैसे तो बहुत जल्दी जल्दी भी लगाने को हम round कर देते हैं वो गलत procedure हो से हमारा hook अच्छे से टक नी होता है तक नी होता है वो आपका बहुत जल्दी रिमूव हो जाता है आप पहने पहने कपड़े थो हलका सा tight से वो खिच गया तो वो रिमूव हो गया तो आपको अच्छे तरीके से यह कि ऐसे ही नॉट्स लगाकर लगाना है इससे फिनीशिंग भी अच्छी आती है और आपका हुक अच्छे से टक हो जाए